किसी का हुक्म है सारी हवाएँ हमेशा चलने से पहले बताएँ कि उनकी समत क्या है, किधर जा रही हैं। हवाओं को बताना यह भी होगा चलेंगी अब तो क्या रफ्तार होगी। हवाओं को ये इजाज़त नहीं है कि आंधी की इजाज़त अब नहीं है। हमारी रेत की ये सब फसीलें, ये कागज़ के महल जो बन रहे हैं, हिफाजत उनकी करना है ज़रूरी। और आंधी है पुरानी इनकी दुश्मन, ये सभी जानते हैं। किसी का हुक्म है दरिया की लहरें ज़रा ये सरकशी कम कर लें, अपनी हद में ठहरे। उभरना फिर बिखरना और बिखर कर फिर उभरना, गलत है ये उनका हंगामा करना। ये सब है सिर्फ वहशत की अलामत, बगावत की अलामत। बगावत तो नहीं बर्दाश्त होगी, ये वहशत तो नहीं बर्दाश्त होगी। अगर लहरों को है दरिया में रहना तो उनको होगा अब चुपचाप बहना। किसी का हुक्म है इस गुलिस्तां में बस एक रंग के ही फूल होंगे। कुछ अफसर होंगे जो ये तय करेंगे गुलिस्तां किस तरह बनना है कल का। यकीनन फूल तो एक रंगी होंगे, मगर ये रंग होगा कितना गहरा, कितना हल्का, ये अफसर तय करेंगे। किसी को ये कोई कैसे बताए, गुलिस्तां में कहीं भी फूल यकरंगी नहीं होते, कभी हो ही नहीं सकते कि हर एक रंग में छुपकर बहुत से रंग रहते हैं। जिन्होंने बागे यकरंगी बनाना चाहे थे उनको जरा देखो कि जब एक रंग में सौ रंग जाहिर हो गए हैं तो कितने परेशान हैं, कितने तंग रहते हैं। किसी को ये कोई कैसे बताए हवाएँ और लहरें कब किसी का हुक्म सुनती हैं। हवाएँ हाकिमों की मुट्ठियों में, हथकड़ी में, कैद खानों में नहीं रुकती। ये लहरें रोकी जाती हैं तो दरिया कितना भी हो पुरसुकून, बेताब होता है। ये लहरें रोकी जाती हैं तो दरिया कितना भी हो पुरसुकून, बेताब होता है। और इस बेताबी का अगला कदम सैलाब होता है।